ओम श्यान्तिम हमें बाबा को इस संचार में पर्तक्ष करना है और अपनी स्रेश्टि स्थिती के द्वारा अपने फरिवार का, अपने संबंदियों का, अपने समाज का और अपनी संपोर्ण वन्शावली का कल्यान भी करना है हम सब रोज सुनते आते हैं कि हमारी स्थिती पर ही सारे संसार की स्थिती निरभर करती है सभी धर्मों की धर्म पिताओं की धर्म के नेताओं की स्थिती निरभर करती है तो हमें बहुत ध्यान देना है अपनी स्थिती पर कुछ हैं हमारी साधना है जैसे ही योग-युक्त होना हमारी साधना है आत्मिक दृष्टी रखना हमारी बहुत स्रेश साधना है एसरीरी होना भी हमारी साधना है पवितरता हमारी सबसे बड़ी साधना है पंतु इन सब साधनाओं के उपरांथ हमारी स्थिती का निर्मान होता है हमें अपनी स्थिती पर बहुत ध्यान देना है स्रेश्ट स्थिती माना हमारा मन कभी भी विचलित न हो हम कभी परिशान न हो जाएं हम तनाव में आ जाएं हमारा कर्शन संसार की ओर न हो जाए हम बेलकुल श्यांत खुसी में एक रस, चांचित, साक्सी भाव रहें, ये स्रिश्ति-स्थिति है, संसार के लोग जब हमें देखते हैं, कि ये तो जैसे पहले थे वैसे ही अब हैं, दस साल हो गई इनह जान में चलते हुए, विश साल हो गई, लेकिन ये वैसे कि वैसे ही हैं, तो वो जरूर कि वहां जाकर कुछ नहीं मिलेगा, और ये एक तरह से ऐसी आत्माओं के द्वारा होने वाली डिस सर्विश ही कहलाई जाएगी, और जिन आत्माओं की स्थिती को देखकर सभी बाबा की समीप आते हैं, जिन की स्थिती को देखकर सभी का जीवन लाइट हो जाता है, सभी जीवन जीने की कला सीख लेते हैं, ये उनकी चलते फिरते सहज भाव की सेवा हो जाती है, इससे बाबा की परतक्स्ता होती है, बाबा का नाम रोशन होता है, तो हम इस बात पर ध्यान दें, केवल ज्यान देने से काम नहीं चलेगा, केवल ब्रम्चर ये पालन कर लिया, इ प्रोद वैसा ही रहा, एंकार वैसा ही रहा, चिड़ चिड़ापन वैसा ही रहा, संसकार वैसे ही रहे, दूसरों से व्यभार में कोई परिवर्तन नहीं आया, तो इससे बाबा का नाम रोशन कदापी नहीं होगा, ना अपने को आत्मजंतोस होगा, क्योंकि कहीं ना कहीं, जब हम इस वरिये महावाक सुनेंगे, तो हमें ये महसुस अवस्य होगा, कि हम तो बहुत पीछे हैं, हमने अभी तक कुछ पाया नहीं है, तो आईए हम स्रेश्ट स्थिटी के द्वारा सब को सुख दें, और बाबा से संपूर्ण सुख प्राप्त करें, अगर संगम युग पर हमने भगवान का बच्चा बनने के बाद इस वरिये सुख न पाया, अगर हमने अपने साथियों को प्रेम और सुख न दिया, यदि हम उनको भी संतुस न कर पाए, यदि हम उनका भी ध्यान न रख पाए, तो भला हम अपनी परजा का ध्यान कैसे रखेंगे, यदि हमारे साथ ही हमसे परिशान रहते हों, तो परजा कैसे हमसे संतुस रहेगी, तो जिने महान बनना है, जिने विश्व की सेवा करनी है, जिने इस अंसार में बाबा का नाम रोसन करना है, हर दिल पर बाबा के प्यार का जंडा लहराना है, उन्हें अपनी स्रेश्टिस सिती पर विशेश ध्यान देना चाहिए, केवल यों ही ग्यान में चल रहे हैं, इससे कुछ मिलने वाला नहीं है, हम चले नहीं, लेकिन उन सब बातों पर चलें, जो बाबा हमें कहते हैं, तो आईए आज सारा दिन, हम अपने अपने परिवारों में, अपने कर्म छेत्र पर, शाक्षातकार मूर्थ बन कर रहें, मैं इस्ट देवी हूँ, इस्ट देव हूँ, और मेरा सभी को शाक्षातकार हो रहा है, मेरा वर्दानी हाथ उपर है, सब को मुझ से ब्लेसिंग्स मिल रही हैं, किसी को भी बद्दुआएं नहीं, अपने शाक्षातकार मूर्थ स्वर तो आज सारा दिन हम अभ्यास करेंगे, मैं इस्ट देवी हूँ, मैं पूजनिये हूँ, मैं परम पवित्र हूँ, और सुक्स्म लोक में जाएंगे, बाबा को सामने देखेंगे, और मैंसुस करेंगे, बाबा ने अपना वर्दानी हाथ मेरे सिर पर रख दिया है, और बाबा द्रस्टी दे रहे हैं, तो आप सब को बहुत बहुत थैंक्स, ओम च्यान्टी